विषमपोषी प्रणाली। कुछ पादप ऐसे होते हैं जिनमें क्लोरोफिल नहीं होता, वह अपना भोजन संश्लेषित नहीं कर सकते, इसलिए यह पादप अपने पोषण के लिए अन्य पादपों पर निर्भर रहते हैं। वह विषमपोषी प्रणाली का उपयोग करते हैं। ये मुख्यतः चार वर्गों में हैं: परजीवी, कीटभक्षी, मृतजीवी और सहजीवी। विषमपोषी प्रणाली के चार। सबसे पहले परजीवी। यह पादप अपना भोजन उस पादप से प्राप्त करते हैं जिस पर यह आरोहित होते हैं, जैसे अमरवेल, गिलोय आदि। जैसे गिलोय अगर नीम के पेड़ पर आरोहित है तो नीम का पादप परपोषी कहलाता है और गिलोय को परजीवी कहते हैं। ये वर्ग का पहला प्रकार है जिन्हें हम परजीवी कहते हैं। ये आप परजीवी का चित्र देख रहे हैं, किस तरह से बेल दूसरे पेड़ के ऊपर लटकी हुई है और वहां से अपना पोषण प्राप्त कर रही है। दूसरा है कीटभक्षी पादप। कुछ पादप ऐसे भी हैं जो कीड़ों को पकड़ते हैं तथा उन्हें पचा जाते हैं। ऐसे पादप में पाचक रस होता है जो कीटों को पाचन करने में सहायता करता है। कीटों का भक्षण करने वाले ऐसे पादप को कीटभक्षी पादप कहते हैं, जैसे घटपर्णी या पिचर प्लांट। घटपर्णी में जो पत्ता है वो घट के रूप में कार्य करता है, जो दूसरे कीड़े मकोड़ों को खा जाता है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये घटपर्णी पादप है। मृतजीवी। वर्षा के दिनों में वृक्षों की सड़ी गली टूटी टहनियों पर छाते के समान संरचनाओं के गुच्छे आपने देखे होंगे। ये जीव कवक कहलाते हैं। ये मृत और सड़ने वाली वस्तुओं की सतह पर कुछ पाचक रस स्राव करते हैं, जिससे वे वस्तुएं विलयन के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं और फिर ये कवक उन्हें भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। इन जीवों को मृतजीवी कहते हैं। उदाहरण के लिए आपने देखा होगा मशरूम। ये देखिए मशरूम, चित्र में आपको ढेर सारे मशरूम दिखाई दे रहे हैं। सहजीवी। कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं तथा अपना आवास एवं पोषक तत्व एक दूसरे के साथ बांटते हैं, जैसे लाइकेन। लाइकेन में एक शैवाल होता है और दूसरा कवक। शैवाल में क्लोरोफिल होता है और कवक में नहीं होता है। कवक शैवाल को आवास, जल एवं पोषक तत्व उपलब्ध करवाता है और बदले में शैवाल प्रकाश संश्लेषण द्वारा खाद्य पदार्थ कवक को देता है। इसलिए ये दोनों जीव सहजीवी कहलाते हैं। इस संबंध को सहजीवी संबंध भी कहा जाता है। ये चित्र आप देख सकते हैं लाइकेन का।